अब फिर पत्रकारों के आज हम आपकी उस कसोटी पर उतरेंगे कि भारत के इतिहास में कोई भी दरवार वाला नहीं उत्तरा होगा रुक जाएए अब पत्रकारों में फिर से हे बाला जी आज भर लीला कर दो आज के बाद हम आपको परिशान नहीं करेंगे राम बोलो सीता राम सब लोग शीता राम शीता राम आप मेंसे कोई पत्रकार हमारे चाचा जी का नाम बता सकता है बोलिए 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 आप मेंसे कोई पत्रकार हमारे बलकी चाचा जी का नाम उस पे भी है संसकार टीवी पे कोई बता सकता है बोलो बोलो बरना आज के बाद अंद विस्वासी कहना बंद कर देना क्या बता सकते हो अब आप पत्रकारों में जिनके चाचा का नाम भ्रगुनात तिबारी हो वो आ जाए आपके चाचा का नाम भ्रगुनात तिबारी है जी मेरे चाचा का नाम भ्रगुनात तिबारी हो और वो भोपाल में रहते हैं अभी मथुरा में हैं आज लेकिन हमने लास्ट अनमती ली है अपने बालाजी से क्या तुमने पहले बताया लोगों को अंदविस्वास में तुनहीं ढखे ला है महाँ पाप पड़ेगा अगर तुमने बताया हो गुरुजी मैं तीन दिन से बलकी सच्चाई को अभी पी नियूस में दिखा रहा हूँ मैंने कोई अंदविस्वास फैलाने का और बताने का काम नहीं किया है तो क्या तुम्हारे भाई का नाम रागबिंद तिबारी है जी गुरुजी एक पत्रकार होने के नाते-नाते मैं यह कह रहा हूँ आचारे दिरेंदर सास्तरी की जए क्योंकि मैं जो सुन रहा हूँ मैं देख रहा हूँ यह चमतकार नहीं है क्या तुम्हारे भाई ने अभी मकान बन माया है जी गुरी प्रवेस किया है दो दिन पहले हम हनमान जी के सेबक हैं ललकार कर करते हैं कि हमने संतों की चरणों की तपस्या सीखी और सन्यासी बाबा की क्रपा को पाया है जो भ्रम फैला रहे आज के बाद भ्रम बंद कर देना और आज के बाद हम किसी को प्रमार पत्र नहीं देंगे ना सफाई देंगे ये सपत गद्दी से खा रहे हैं पूरे भारत को अंद्विस्वास में धखेलने के लिए हां तो नहीं बोल रहे हैं जी बिलकुल नहीं, बिलकुल नहीं मैं बहुत जिम्मेदारी से कह रहा हूँ और मैं तीन दिन से सच्चाई का पता लगा रहा था और एबीपी न्यूस जो लोग देख रहे हैं उनको मैं बता रहा हूँ कि ये लाइव ये लाइव दिब दरवार के टेस्ट में आचार धिरेंसास्त्री जीन ने जो कहा है मैंने केवाल इसे इंटर्व्यू किया था अपनी जीवनी नहीं बताया था जो इन्होंने बताया है वो सच है और मैं ये एबीपी में लाइव कह रहा हूँ ये कोई अंद विश्वास नहीं है मैं फिर कह रहा हूँ बाबा बागे स्वरधाम की जै आज के बाद क्योंकि आज हमारा दिमाग स्थर नहीं है आज के बाद अब हम कभी भी किसी को भी किसी से हमें प्रमाण पत्र की आउशकता नहीं है आज पूरी नेसलल मीडिया के सामने हमें जो कहना था कर लिया first or last है अब आपका एक प्रशन है हम बताएंगे और आज के दरबार को क्योंकि हम पून होस में नहीं है इसलिए आज के दरबार को हम बाला जी की अनमती से आये थे और आज के दरबार को हम इसी के साथ बिराम करेंगे कल चार घंटे दरबार लगाएंगे लगातार कोशिश कर रहा था, मैं इसी मीडिया में, इसी पत्रकारिता छेत्र में, और क्या कर सकता हूँ, क्योंकि मैं देश और समाज के लिए सेवा करना चाहता हूँ, इसी फिल्ड में रहकर, उसको लेकर, पदोन्नती का प्रशन है करपा होगी पत्रकार में इस मंत्र का जाब करें आशिरबाद है बहुत रुकिये एक ये रखा है और आपका एक और रखा है हम गुरु हैं उची गोटी खेलते हैं कच्ची गोटी नहीं खोई लिए इसमें वो रहस भी लिखे हुए हैं जो दुनिया को पता नहीं सिर्फ तुम्हें और हमें पता है वो पूरे कमरों के डिटेल लिखी है इसमें और ये धमकी नहीं है सिर्फ आधा पड़वा करके आपको हम संतुष्ट कर देंगे और परचा बापस ले लेंगे एक ये आएंगे ये भाव से बैठे हैं बस ये आपने भी नहीं सोचा होगा और ये हम पहले से गोटी रखे थे कि इस गोटी को भी हम मारेंगे एक परचा ले सकते हैं दौनों हाथों की मुठी बांदो सब आज चुकि हमें उतनी ज़्यादा सारी रिक हमें गुरुजी से आग्या लेनी पड़ी क्योंकि हमें कसोटी पर उतरना था गुरुजी से हमें आग्या लेनी पड़ी हमारे गुरुजी ने सुवए साड़े साथ बजे कह दिया था बेटा जाओ जंडा गाड कर आओगे सनातन का दोनों हाथों की मुठी बांज दीजे सभी सामुहिकर जी हम लगा देती काओ हे बागे सुर्धाम प्रभू हे बाला जी महराज हे सन्यासी बाबा हे कल्युक्के राजा हम पर कृपा करो हम पर दया करो हमारी अर्जी सनो हे बागे सुर्बाला जी आजी बन परियंत आपके चरणों से आपके धाम से हम जुड़े रहेंगे हम आते रहेंगे परंतु हम पर कृपा करो आपकी जय हो आपकी जय हो जिनकी अरजी नहीं लग पाई आज चुकी हमें बहुत खेद है कि तुम लोग पांच घंटे से बैठे और परचा जादा नहीं बन पाई लिकन आज सनातन को चुनोती थी और हम सनातन को जुकने नहीं देंगे इसलिए हमने आज प्रण लिया था कि हे बाला जी आज हमको भेजना तो फते करवा करके आना इसलिए हमें बहुत दुख है और हमारे अंदर उस दुख के कारण आप लोग छमा कीजिएगा और अगर आग्या लगेगी तो कल हम चार घंटे तक, कल पक्का है ओम ओम कहो हे बाला जी हे सन्यासी बाबा हमारी यह अरजी सुईकार करो हम पर अपनी कृपा करो आपकी जय हो आपकी जय हो आपकी जय हो दायने हाथ की मुठी का सीधा उतारा सिर्शे शाथ बार करो बाला जी के चरणों की तरप छोड़ दो इसा करने से सरीर की जो भी नकरात्म कूर्जा होगी वो बाला जी के चर्णों में बंद जाएगी अब बाएं हाथ की मुठी का उल्टा उतारा करो एंटी क्लॉक में शिर से साथ बार इसे भी बाला जी के चर्णों की तरफ छोड़ दो अब दोनों हाथों को मलो बोलो ओम बागे शुराय नमा ओम बागे शुराय नमा एक वार आँखों में लगाओ शरीर में आपको जहां पीड़ा है वहां इसपर्श कराओ और दोनों हाथ उठाकर बोलो बागेश्वर धाम की सम्यासी बाबा की दिब दरवार की आपकी बहन अरजी सुईकार हो गई है वो काम हो जाएगा कल हम आपकी अरजी लगा देंगे बाकि हमारे जोस में जो भी बुरा निकला हो तो हम भीया यही कहते हैं कि हमें होंस नहीं के बोलने बाला कोई और था वह बोल कर चला गया जो कि बोलने बाले सन्यासी बाबा बाला जी थे वो अपना काम करके चले गए अब हम вам नौर्मल के नौर्माल आजमीं हैं धीरिंडर खिनिके दीरिंडर कृत नं कि अईकी बहनम जी और यह जो है 앞으로 कि द़र ग chairman हम आज 36 गड अब हुआ है इसलिए हम आप लोगों का मन को ही नहीं करेंगे आज की कथा अपने समय पर होगी और बस अब हम जो है थोड़ी देर के लिए हमको विदा लेना पड़ेगा अभी भी आप माइक से बोल दीजे फिर बाद में मत कोई कहें नहीं मैं तो बिल्कुल सवाल नहीं उठाकर आज का दर्बार कथा में कौन-कौन आ रहा है हाथ उठाओ पक्का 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 अरे पागलो चिंता मत करो हम सनातन का जंडा विदेशों में भी गार कराएंगे पूरे दुनिया में भारत के संतों से कहेंगे आप लोग अपना सिरूंचा कर लीजिए भारत के संतों की तपस्या की क्या तागत है उसका दर्बार बागे सुर्बाला जी का दर्बार है अब जो पाकंडी कहेंगे सनातन विरोधी कहेंगे अंद्विस्वासी कहेंगे कौन कौन बाइकोट करेगा हाँ तो इटाओ तो मैं सपत है अपने अपने पिताओं की कौन-कौन बाइकोट करवाएगा अगर अंद्विस्वासी और सनातन ब्रोधी कहेगा तो बाइकोट करोगे न्यूज बालों को टीवी बालों को जो संतों बरोद करेंगे उन संतों को हमारा नहीं सनातन का कोई बरोद करेगा तो कौन-कौन बाइकोट करेगा पक्का पक्का अब भारत में रहना होगा तो सीता राम कहना होगा